हेलो फ्रेंड्स, आज की पोएम है dust of snow, जो लिखी है robert_frost ने। और ये पोएम जो है बहुत ही छोटी और साधारण है, लेकिन इसका जो मीनिंग है वो बहुत ही डीप है और बहुत ही इम्पोर्टेंस इस पोएम का है कि इसमें बताया गया है कि किस तरह से छोटी-छोटी चीज़ें आपकी लाइफ का एटीट्यूड को चेंज कर सकती हैं। छोटी-छोटी चीज़ें आपके फ्यूचर में किस तरह से बेटर, अ, चेंजेस ला सकती हैं। हार्ड टाइम्स में भी हम कई बार एक हैप्पियर लाइफ की तरफ कैसे मूव करते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। पहला स्टेंजा है, the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. हाँ, यहाँ पर देखो किस तरह से पोएट जो है स्मॉल इंसिडेंट्स को रिकाउंट करता है और बताता है कि छोटे-छोटे इंसिडेंट कैसे उसका मूड चेंज करते हैं। ये बहुत ही छोटे सी बात लेकिन बहुत ही बड़ा इम्पोर्टेंस पता है। पोएट कहता है कि वो एक बार डिप्रेस था, होपलेस था और स्टेट ऑफ सॉरो में था, मतलब अपनी थॉट्स में खोया हुआ था। और उसी समय अचानक से जब वो हेमलॉक ट्री के नीचे खड़ा था, एक क्रो, एक कौवा आके उस ट्री पे बैठता है और उसको ट्री को हिलाता है और उसके जो पार्टिकल्स होते हैं स्नो के वो उसके ऊपर गिरते हैं। फिर इसके बाद क्या होता है वो सेकेंड स्टेंजा में देखते हैं। Has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had rued. देखो यहाँ पर इसमें क्या कहते हैं कि जब कौवा जो है क्रो उस ट्री पे बैठ के शूक करता है तो जो सॉफ्ट और कोल्ड जो स्नो होती है वो पोएट के ऊपर गिरती है और उससे क्या होता है, उसका जो मूड है वो चेंज हो जाता है। जो वो सैडनेस में होता है हैप्पीनेस में हो जाता है और अचानक ही वो है पीसफुल और रिफ्रेश महसूस करता है। ये जो छोटा सा इंसिडेंट है ये, अ, बताता है कि उस इंसिडेंट ने कैसे उसके बाकी के दिन को, जो बाकी का दिन बचा था, उसको एकदम एंजॉयफुल बना दिया है। और उसके बाद वो बाकी का अपना दिन, रेस्ट ऑफ the day, बिना किसी वेस्टेज के, मतलब बाकी का दिन अपना वेस्ट नहीं करता है और बिना ही किसी रिग्रेट में, बल्कि एक हैप्पीनेस और एक अच्छे मूड में स्पेंड करता है। देखो यहाँ पर कितनी छोटे से इंसिडेंट में बताया गया है कि आप कई बार रिग्रेट में हो, सोरो में हो, तो भी कुछ चीज़ें आपको किस तरह से पॉजिटिव, अ, कर देती हैं। यहाँ पर एक सोचने की बात है कि क्रो और हेमलॉक ट्री को क्यों दिया गया। क्रो और हेमलॉक ट्री दोनों ही रिप्रेजेंट करते हैं सोरो और डिप्रेशन को। इसके बाद भी जब dust_of_snow जो चैप्टर है, मतलब पार्टिकल्स ऑफ स्नो जब उसके ऊपर गिरते हैं, मतलब जब क्रो शेक ऑफ करता है हेमलॉक ट्री का, मतलब क्या है, पासिंग थ्रू, आपको आपके बुरे टाइम से, डिप्रेसिंग मोमेंट से पास आउट करना है और उसके बाद क्या करना है, आपको एक ऐसे टाइम में एंटर करना है जहां पर फुल ऑफ जॉय हो, एकदम ऑप्टिमिज्म हो। उसकी बात यहाँ की गई है कि पॉजिटिविटी हमें कई कई बार नेगेटिव वे से मिलती है, तो ऐसा नहीं है कि हम नेगेटिव चीज़ों को अपनी लाइफ से ख़त्म कर सकते हैं, वो पॉसिबल नहीं है। तो छोटे इंसिडेंट भी जब हम सैड मूवमेंट में हों तो हमें उन मूवमेंट से जो छोटे इंसिडेंट हैं वो हमें एक हैप्पी मोमेंट में ले आते हैं। ये है इस पोएम का जो टोटल मीनिंग है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। Thanks for watching this video. अगर कुछ भी इस पोएम में डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you so much.